हेलो एवरीवन, आज मैं लेके आई हूँ सरसों के साग की रेसिपी। तो इसके लिए हमने सरसों, बथुआ और पालक को अच्छे से काट के धो लेना है। अब इस हांडी में हम सारी सरसों को ट्रांसफ़र कर देंगे। ये हमें पहले ऐसे लगता है कि बहुत ज़्यादा है, बट जब ये उबलता है तो उसके बाद ये बहुत थोड़ा सा रह जाता है। हमें अच्छे से दबा दबा के इसमें डाल देना है। अब हम थोड़ा इसमें पानी डालेंगे क्योंकि हमें इसे बहुत ज़्यादा उबालना होता है। पानी में थोड़ा ज़्यादा ही डालना है क्योंकि अगर पानी कम रहता है तो ये चिपकने लगता है। अब हम इसमें एक चम्मच नमक ऐड करेंगे। नमक हम इसलिए ऐड करते हैं क्योंकि सरसों का जो कड़वापन होता है वो इससे निकल जाता है। इससे हमारी सरसों का साग बहुत ही अच्छे से बन के तैयार होता है। अब हम इसे उबलने के लिए चूल्हे पे रख देते हैं। जब तक ये उबल के तैयार होता है तब तक हम प्याज, टमाटर, लहसुन और अदरक को अच्छे से चॉप कर लेंगे। ये देखिए मैंने कितने बारीक से चॉप किया है। आप चाहें तो इसे सिलबट्टे में पीस भी सकते हैं। अब इसे पकते हुए दस मिनट हो गए हैं। हम चेक करते हैं कि ये अच्छे से पका है कि नहीं। ये देखिए इसका कलर चेंज हो गया है, ये अच्छे से उबल रहा है। अब हम इसे चूल्हे से उतार लेंगे और इस स्ट्रेनर की हेल्प से इसे छान लेंगे। इसका सारा पानी हमें निकाल देना है क्योंकि इसका पानी जो होता है वो कड़वा होता है, तो हमें ये हमारे साग में नहीं डालना है। अब हम कढ़ाई में थोड़ा सा ऑयल डालेंगे और इसके बाद हम इसमें थोड़ा सा हींग डाल देंगे। अब एक चम्मच जीरा डालेंगे। ये देखिए जीरा हमारा अच्छे से फटने लगा है। तो अब हम इसमें जो हमने टमाटर और प्याज वगैरह जो चॉप किए थे वो डाल देंगे। ये देखिए ये कितना अच्छे से पक रहा है क्योंकि ऑयल हमारा बहुत गर्म था और इसमें हीट भी काफ़ी है। इसे अच्छे से मिक्स करते हुए चलाते रहना है। अब इसमें हम टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे। आपको ऐसा नहीं करना है कि हमने तो साग को उबालते वक्त उसमें नमक डाल दिया था तो हम नहीं डालेंगे, वो सारा साग के पानी में ही रह जाता है क्योंकि वो पानी तो हम निकाल देते हैं। इसमें मैंने एक, एक चम्मच लाल मिर्ची पाउडर डाला है, थोड़ा हल्दी पाउडर डालेंगे और इसमें मैं धनिया पाउडर भी ऐड करूँगी। अब इसे अच्छे से मिक्स करते हुए हमें पकाना है। जब तक ये अच्छे से पक रहा है तब तक हम साग को थोड़ा सा मामदस्ते में पीस लेते हैं। तो ये सारा साग हमें इसमें ट्रांसफ़र करना है। ये पूरी तरह से अभी ठंडा नहीं हुआ है, थोड़ा गर्म है। आपको इसे मिक्सर में बिल्कुल भी नहीं पीसना है क्योंकि मिक्सर में पीसने से इसका टेस्ट ख़राब हो जाता है। तो हमें माम जस्ते में इसी तरह से इसे थोड़ा थोड़ा सा पीस लेना है। हमें इसे थोड़ा मोटा मोटा सा ही पीसना है। ये देखिए कितना अच्छे से मैंने इसे पीस लिया है। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, साथ में इसे धो लेंगे। ये देखिए ये अच्छे से साफ़ हो गया है। अब चेक करते हैं हमारे मसाले को। ये देखिए ये अच्छे से पक गए हैं। अब हम इसमें साग को ऐड करेंगे।
अब हम इसे अच्छे से निकाल लेंगे। इसमें पानी हम बिल्कुल भी ऐड नहीं करेंगे। हमारे जो मसाले थे वो बिल्कुल अच्छे से पक गए थे। हमें मसाला पकने के बाद ही इसे ऐड करना है, क्योंकि अगर हम इसे पहले ऐड कर देंगे तो उसके बाद हमारे मसाले कच्चे रह जाते हैं। अब हम इस अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। हमें इसे पाँच से दस मिनट तक और पकाना है। तो इसके लिए हम इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद इस पर लीड लगा देंगे। जब तक ये पूरी तरह मिक्स नहीं हो जाता तब तक हमें इसे अच्छे से चलाते रहना है। ये अच्छे से मिक्स हो गया है। अब हम इस पर लीड लगा के इसे ढक के फाइव मिनट के लिए छोड़ देंगे। फाइव मिनट्स हो गए हैं तो अब हम इसे चेक करते हैं। ये देखिए, ये कितने अच्छे से पका है। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। Thank you.